भाई Akhilesh Kashyap ने कह दिया है कि Pramod premi yadav तुम भाग क्यों गए, तुम क्यों भागे, तुम लोकेशन क्यों बदलते रहे? मैं तो वहां पर आया जहां पर तुमने बुलाया, तुम तो पटना के होटल में बैठे हुए थे, तुम तो डर से जो है वो बक्सर भी नहीं आए, फिर भी पटना के जिस चौक पे तुम खड़े थे वहां पर मेरे लोग आए, तुम भाग चुके थे। तुम गोलंबर पे तुम्हारे लोगों ने बुलाया, हम गोलंबर पे पहुंच के LIVE आए, तुम्हारे लोग भाग चुके थे। तू तो डरपोक निकला। आगे आप Akhilesh Kashyap का LIVE देखिए, उसके बाद मैं भी आपको आगे मिलता हूं इसी वीडियो में, कुछ मैं भी बात करता हूं।
पाँच सौ लोग भेजले बनी, पाँच सौ लोग भेजले बनी, कहाँ रहलन पाँच सौ लोगवा? तब तो उ तो घरो रहे बक्सरे में हमार। कौन लोगवा हमार घरवा नहीं खन जानत।
नहीं कौन
आ पाँच सौ लोगवा तार बक्सर के अगर होई के, उ के रहे तारा वीडियो में बक्सर के?
अगर होई तो बता दी।
हैं? माने LIVE आके का दो क्या गइल बनी जा बक्सर में हई Akhilesh Kashyap के मारे लुका गइल बा, दिल बिल में दबक गइल बा। देखाई तार फोन आ हमारा मैसेज कि केतना रिक्वेस्ट कइले बनी भाई मिल ल। तू जौन चीज कइल, तू हमरा के विवेक सिंह बुझत रहल का कि हम विवेक सिंह हई? हाँ, हमार लोग नहीं खन, हमार हम ए जे बक्सरवा में ऐसे ही बनी का आई रह बक्सरा भाई, खाली पूछ लेला कि गीत गौने से पहले Akhilesh Kashyap का करत रहल, उ सब कोई बता दी। अभियो जेकरा भी तू कहल, जेकरा भी फोन करके पैरवी करत रह, उ हिती चुकी ला हमरा ओहि जे रहले बानी। जेकरा पर फोनवा के कहत रह कि हम अ, खेसारी लाल से हमार दुश्मनी बा, ई बीच में काहे पड़त हन, तो ओकरा ले पूछ लेला, चाहे जाउन तार एक दूगो बक्सर के जे रहे लोगवा ओकरा ले पूछ लेला। जहाँ तू कहल ओहिजा आ जाला डायरेक्ट, ओहिजा तो अइला ना, तू तो होटल में बैठल बड़ा पटना, अपन लोग भेजले बड़ा, आ तार लोग चलल बड़े पटना ले आरा ले, ओनिए ले पूरा गांवे गांव फोन करत के बड़ा चलत आई जा, तू दूगो बस क लेला गौवा से। अरे जा मर्दे मर्दे लेके गजब हाल क देलो, अपन बेइज्जती अपने ले करा के ठंडा गइला, उ न त LIVE आके बाते मर्दे शोभा देता है, झूठो बोले में हिजाले ना बुझाला। आ खेसारी लाल यादव के केहू बोली तो हम बोलबे करीला, ए से कि उनका के हम मानीला। आ ई जे जात पात के कौन चीज, हम तो ब्राह्मण हई, ए से का बा। खेसारी भैया तो जादू हवे, तो काहे जादू से हमरा प्रेम ना हो? हमरा संगवा जितना लोग बाने उ सब जादवे हवे आ परम मित्र हवे, चाहे उ पटना हो जाए, आरा हो जाए, बक्सर हो जाए। <clears throat> तो हमनी में तो कोनो जाते पात ना है। हमरा संगे राजपूतो जाति के लोग बहुत सारा रहेलन, पंडियो जी रहें जा, तो इनमें जात पात कहाँ से आ गई? हाँ, एक वो मेरा इंसानियत है और मैं इंसान हूँ। khesarilalyadav यादव हो सकता है, लेकिन उससे बेहतर इंसान कोई नहीं हो सकता है।
और हमारी फ्रेंडशिप, हमारी दोस्ती ऐसी है कि जिंदगी भर कुल चले वाला है।
आखिर Akhilesh Kashyap दोबारा से LIVE आए आज सुबह खेसारी जी के LIVE के बाद, और Akhilesh Kashyap बोले कि खेसारी भैया को मालूम भी नहीं था कि मेरे और Pramod premi yadav के बीच में क्या चल रहा है। उनको मालूम होगा भी तो LIVE देखकर शायद, लेकिन हमारे बीच में कभी डिस्कशन हुआ ही नहीं। सुबह मैं जैसे ही उठा खेसारी भैया का कॉल आ गया और वो डांटने भी लगे कि ये आप लोग क्या कर रहे हैं, ये अच्छा नहीं लगता है, मत करिए। Akhilesh Kashyap का यह कहना है कि Pramod premi yadav पटना के एक होटल में बैठकर LIVE आया था, वो नहीं आया था बक्सर। वो बंदा झूठ बोल रहा था, वो बक्सर आया ही नहीं। और फिर भी वो जहां से LIVE आया था, जिस चौक से, वहां पर मेरे बंदे पहुंचे तो वहां से वो भाग गया था। यानी कि Akhilesh Kashyap के हिसाब से कोई ज्योति चौक है जहां से Pramod premi yadav live आए थे और वहां पर जैसे ही Akhilesh Kashyap को मालूम चला कि ज्योति चौक से LIVE आया है, Akhilesh Kashyap ने अपने कुछ बंदे वहां पर भेजे। तब तक Pramod premi yadav वहां से भाग चुके थे। उसके बाद बक्सर के कोई गोलंबर है, वहां पर जो है वो Akhilesh Kashyap ने बुलाया था Pramod premi yadav को। तो Pramod premi yadav के कुछ लोग वहां पर पहुंचे, वहां से LIVE आए और Akhilesh Kashyap को गाली दे रहे थे कि यहां पे आ जाओ, गोलंबर पे खड़ा हूं। ठीक कुछ देर बाद Akhilesh Kashyap उस गोलंबर पे पहुंच जाते हैं और वहां से LIVE आ जाते हैं, लेकिन वहां पर कोई भी नहीं था। Pramod premi yadav के लोग वहां से भाग चुके थे, ये Akhilesh Kashyap का कहना है। और Akhilesh Kashyap ने ये LIVE में भी दिखाया था कि यहां पर कोई भी नहीं है और वहां से LIVE आकर के बुला रहे थे कि आ जाओ, मैं यहां LIVE हूं, अभी यहीं पे रहूंगा, काफी देर रहूंगा, यहां पर आओ। लेकिन वो लोग दोबारा से वहां पर कोई भी नहीं आए। Akhilesh Kashyap का कहना है कि Pramod premi yadav के जो टीम वाले हैं या फिर जो भी आदमी थे वो सब वहां से भाग गए थे, कोई भी वहां पर नहीं था। हम लोग LIVE आए वहां से, बट कोई भी नहीं था। Akhilesh Kashyap का यह भी कहना है कि तुम बक्सर आए थे ना, तो बक्सर में पता कर लेता कि ये गाना बजाना से पहले मैं करता क्या था। यानी कि कुल मिलाकर के इशारे इशारे में यह कहना है कि मैं बदमाशीगिरी कर चुका हूं, तुम इस मामले में मेरे से नहीं सकोगे, कभी नहीं सकोगे, तो कायदे में रहो, फायदे में रहोगे। गायकी करने आए हो प्रमोद प्रेमी तो गायकी करो, ये Akhilesh Kashyap का कहना है। Akhilesh Kashyap का यह भी कहना है कि khesarilalyadav के खिलाफ कोई भी बोलेगा तो मैं बोलूंगा, क्योंकि मैं उनको मानता हूं, उनको प्यार करता हूं, हमारी दोस्ती ऐसी है जो आजीवन रहेगी।
अभी तुम बात कर रहे हो भाई की कि एक जात का है तो भाई है, तुमने कब भाई माना है? तुम तो हमेशा सबके पास बोलते रहते हो कि वो मुझे चलने नहीं देता है, वो मेरा दुश्मन है। Akhilesh Kashyap के हिसाब से अभी Pramod premi yadav ने किसी को कॉल किया था कि अखिलेश बीच में क्यों आ रहा है, खेसारी मेरा दुश्मन है, मैं खेसारी को बोलूंगा, वो मुझे चलने नहीं देता है। Akhilesh Kashyap ने यह भी कहा कि हल्दी वाला गाना तुमने चुरा कर गाया, तुमने अभी वाला गाना चुरा कर गा, गाया, तुमने न्यू ईयर का जो आरा यारा के मुर्गिया गाना है उसको भी तुमने चुरा कर गाया, तुमने कोको कोला चुरा कर गाया, मिले जब जालू स्कूलिया गोरी साटी के टिकुलिया। तो इस तरह की बातें जो है यहां पर Akhilesh Kashyap कह रहे हैं। Akhilesh Kashyap का यह कहना है कि तुम मेरे से कभी भी नहीं सकोगे और तुम्हारा लेवल उतना ही है कि तुम खेसारी लाल यादव के लेवल के नहीं हो, वहां तक तो तुम सोच भी नहीं सकते। तुमको खेसारी लाल यादव के गीतकार से टकराना पड़ता है और उससे भी तुम नहीं सकते हो, तुम्हें भाग जाना पड़ता है। तो तुम्हारा लेवल का अंदाजा लगाओ कि तुम्हारा लेवल खेसारी लाल यादव के बराबर नहीं है। Akhilesh Kashyap ने कहा कि मैं ब्राह्मण हूं, लेकिन मेरे साथ रहने वाले सभी यादव हैं, राजपूत भी हैं, ब्राह्मण भी हैं। मैं जात पात नहीं मानता, मैं इंसानियत मानता हूं। मैं खेसारी लाल यादव के साथ जुड़ा हूं क्योंकि खेसारी लाल यादव भी जात पात के हिसाब से नहीं देखते हैं, वो इंसानियत के नज़रों से देखते हैं, वो बहुत अच्छे इंसान हैं। तो कुल मिलाकर के Akhilesh Kashyap जो है वो अभी भी उसी आन बान शान में है कि तुम मेरे से कभी भी नहीं सकोगे और बक्सर आके मेरे जिला में आके मुझे चैलेंज करोगे। तुमने ये ख्वाब कैसे देख लिया कि मेरे जिला में आके, मेरे घर के पास आके मुझे चैलेंज करके मेरे से जीत जाओगे? कम से कम चैलेंज किया था तो मिल तो लेते, भाग क्यों गया? मैंने तो बहुत रिक्वेस्ट किया, बहुत मैसेज किया, कॉल किया कि मिल लो एक बार, तो भागा क्यों? तो Akhilesh Kashyap के हिसाब से Pramod premi yadav और Pramod premi yadav के लोग उस लोकेशन पर से भाग गए जहां पर उन्होंने Akhilesh Kashyap को बुलाया। जैसे ये लोग पहुंचते थे वहां से वो लोग लोकेशन बदल लेते थे, Pramod premi yadav और Pramod premi yadav के लोग। ये Akhilesh Kashyap का कहना है। अब आप लोग क्या कहना चाहेंगे, आपको ज्यादा पावरफुल कौन लगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अपडेट था मैं maheshpandey, आप लोग देख रहे थे Bhojiwood Entertainment. Thank you, love you all.